vertebral column की पॉसिबल मूवमेंट्स। हमारा spine जो है इसकी चार इंपॉर्टेंट मूवमेंट्स होती है, flexion, extension, लैटरल flexion और rotation. flexion मतलब आगे झुकना। फॉरवर्ड बेंडिंग जो है इसे ही हम flexion कहते हैं। तो फॉरवर्ड बेंडिंग किस आसन में हम करते हैं? फॉरवर्ड बेंडिंग बहुत से आसन में हम करते हैं, जैसे पवन मुक्तासन है, उसके साथ ही हलासन है, इसमें नेक रीजन में flexion होता है। तो इस तरह से हम flexion करते हैं। दूसरा होता है extension. extension यानी बैक बेंडिंग। जब बैकवर्ड बेंडिंग करते हैं, हम पीछे की ओर झुकते हैं, तो उसे हम extension कहते हैं। extension भी हम बहुत सारे आसन में करते हैं। वो आसन है भुजंगासन, चक्रासन, धनुरासन। तो इन आसन में हम extension करते हैं। तीसरा हमारा पॉइंट है लैटरल flexion. लैटरल flexion मतलब साइड में झुकना। तो ये साइड में जब हम बेंडिंग करते हैं तो उसे हम लैटरल flexion कहते हैं। और लैटरल flexion किन आसन में होता है? जिनमें हम साइड में बेंडिंग करते हैं, जैसे कोणासन है। और वैसे ही फोर्थ इंपॉर्टेंट मूवमेंट जो है इसे हम rotation कहते हैं। पहला क्या था? flexion, दूसरा था extension, तीसरा है हमारा साइड बेंडिंग यानी लैटरल flexion, और फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट है rotation. थोड़ा हम इसे रोटेट भी कर सकते हैं, जैसे वक्रासन में हम इसे रोटेट कर सकते हैं। तो इस तरह से vertebral column की चार इंपॉर्टेंट मूवमेंट्स होती है। कौन सी मूवमेंट है? flexion यानी फॉरवर्ड बेंडिंग। बैक बेंडिंग को ही हम extension कहते हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा साइड बेंडिंग यानी लैटरल flexion, और फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट है rotation यानी थोड़ा हम इसे रोटेट भी कर सकते हैं। तो इसके आसन भी हमने देख लिए। आप भी और एटलीस्ट फाइव फाइव आसन के नाम भी लिख लो कि किस आसन में इसकी flexion होता है, extension होता है, rotation होता है, या फिर साइड बेंडिंग यानी लैटरल flexion होता है। लैटरल मतलब साइड का पार्ट। लैटरल जब भी आप कहते हैं, सुनेंगे या फिर पढ़ेंगे तो उसका मतलब होता है साइड में, ठीक है, बॉडी की सेंट्रल लाइन से दूर।